L G ने रिसेंटली इंडिया में एक रोलेबल ओलेड टीवी लॉन्च किया है, लेकिन क्या आप उसका प्राइस जानते हैं? उसका प्राइस सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। मैं ये इसलिए कह रही हूँ क्योंकि मैं भी प्राइस सुनकर स्टन रह गई थी। एल जी का ये पैंसठ इंचेस रोलेबल टीवी पचहत्तर लाख का आ रहा है। पता नहीं इतना कॉस्टली टीवी कौन खरीदता होगा, लेकिन डरिए नहीं, आज मैं यहाँ सोच के बियॉन्ड मिल रहे इस टीवी का रिव्यू नहीं कर रही हूँ, बल्कि मैं आपके लिए एक सौ पचास इंच का एक rollable four K three D laser T V का रिव्यू लेकर आई हूँ, जिसकी पिक्चर क्वालिटी बड़े ब्रांड के टीवीज और सिनेमा हॉल्स को भी पीछे छोड़ देती है। फिर भी उसका प्राइस बहुत सारे लोगों की रीच में है। ये एक ultra short throw four K three D D L P triple laser projector है। इंडिया में अभी तक किसी भी चैनल पे इस क्वालिटी के प्रोजेक्टर का रिव्यू नहीं हुआ है। ये खाली एक प्रोजेक्टर नहीं है, बल्कि एक फुल फ्लेजेड जाइंट स्क्रीन वाला four K three D Dolby Vision T V है, जो हायर ब्रांड्स के क्यूलेड टीवीज को भी पिक्चर और ऑडियो दोनों में पीछे छोड़ देता है। इस प्रोजेक्टर पे जिन वाइब्रेंट कलर्स के साथ पिक्चर्स मिलती हैं वो आपको किसी सिनेमा हॉल में भी देखने को नहीं मिलेंगी। Its colour reproduction is a feast for the eyes. Awol Vision का ये ट्रिपल laser projector वर्ल्ड का पहला laser projector है, या कहिए laser tv है, जो dolby vision के साथ आता है। awol vision एक यूएस बेस्ड कंपनी है जो laser projectors और स्क्रीन्स बनाती है। तो hi friends, welcome back to my YouTube channel Techiebeez. दोस्तों, triple laser tri colour pure laser projector होता है जो रेड, ग्रीन और ब्लू इन तीन प्राइमरी कलर्स को बनाने के लिए तीन डिफरेंट लेजर्स का यूज करता है, जिससे फॉस्फर व्हील, जिसका यूज सिंगल laser projector में कलर्स बनाने के लिए किया जाता है, उसकी नीड ट्रिपल laser projector में नहीं रहती है। इसलिए ट्रिपल laser projector बहुत ही एक्यूरेट कलर्स प्रोड्यूस करने के साथ साथ सिंगल laser projector से ज्यादा वाइब्रेंट कलर्स भी प्रोड्यूस करता है। laser projector किसी भी एलईडी प्रोजेक्टर से ज्यादा डिटेल पिक्चर्स बनाता है और वाइडर कलर गैमेट होने की वजह से कोई भी L E D projector triple laser projectors के कलर्स को रेप्लिकेट नहीं कर सकता है। इसके अलावा triple laser projector energy efficient होने के साथ साथ आपकी आंखों को नुकसान भी नहीं पहुंचाता है और ये प्रोजेक्टर चलते वक्त हीट अप भी नहीं होता है। बिना एसी के भी आप इसे चला सकते हैं। ये जीरो डिग्री से लेकर चालीस डिग्री सेंटीग्रेड के टेम्परेचर में इफिशिएंटली काम करता रहेगा। एक नॉर्मल एलईडी टीवी के मुकाबले ये सिर्फ वन फिफ्टींथ पावर कंज्यूम करता है।
जिससे आपका बिजली का कंजम्पशन भी बहुत कम हो जाता है। ust projector बिल्कुल स्क्रीन के पास से भी बड़ा प्रोजेक्शन कर लेता है, जिससे छोटे रूम में भी बड़ी स्क्रीन का मजा लिया जा सकता है। फोर लाख के आसपास के इस प्रीमियम प्रोजेक्टर को खरीद पाना ऐसे तो हर किसी के बस में नहीं है, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बड़े ब्रांड्स के पचहत्तर इंचेस और अबव के टीवीज में इंटरेस्टेड होते हैं, तो उनको मैं बताऊंगी कि ये laser tv किसी सिमिलर कॉस्ट के पचहत्तर या फिर पचासी इंचेस टीवी से बेटर परचेस क्यों बनता है। अगर ये laser tv आपके बजट के बियॉन्ड है तब भी इस वीडियो को बिना स्किप किए देखिएगा, क्योंकि इस प्रोजेक्टर या laser tv में जो फीचर्स हैं वो लाजवाब हैं, जो आपने अभी तक किसी भी दूसरे इंडिया में मिलने वाले प्रोजेक्टर में नहीं देखे होंगे, चाहे वो किसी हायर ब्रांड का ही क्यों ना हो। इस वीडियो में मैं आपको इसे कैसे खरीदा जा सकता है वो भी बताऊंगी। तो चलिए अब ये वीडियो शुरू करते हैं। ये है AWOL Vision ultra short throw four K three D triple laser projector L T V three thousand pro, जो डुअल बॉक्सेस में बहुत सिक्योरली पैक होकर आप तक पहुंचाया जाता है। बॉक्स के ऊपर इस प्रोजेक्टर की हाइलाइट्स मेंशन की गई हैं। बॉक्स के अंदर प्रोजेक्टर के अलावा एक फाइव टीवी स्टिक मैक्स रखी मिलती है, जो इसके साथ बंडल ऑफर में दी जा रही है। इसके अलावा मुझे ये दो active shutter three D glasses दिए गए हैं, जो आपको अलग से खरीदने पड़ेंगे। इसके अलावा इसके साथ एक premium quality metallic finished remote, दो ट्रिपल ए बैटरीज, एक पावर कॉर्ड, एक माइक्रोफाइबर क्लॉथ, एक यूजर मैनुअल और एक वारंटी कार्ड रखा मिलता है। ये थ्री डी ग्लासेस बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी के हैं, जो मुझे और किसी भी वेबसाइट पे ढूंढने पे भी नहीं मिले। इसमें नीचे की ओर सेंसर दिया गया है और ये चार्जिंग पोर्ट है, जिसके लिए ये micro U S B to U S B charging cable साथ में मिलती है। प्रोजेक्टर की बात की जाए तो वो काफी बड़ा और नौ पॉइंट पाँच केजी पे भारी भी है, जिसे आपको दोनों हाथों से ही हैंडल करना होगा। ये ust projector एक फ्यूचरिस्टिक डिजाइन के साथ आता है। इसमें आगे की ओर कोई लेंस नहीं दिया गया है, बल्कि बीच में एक स्पेस है जिसमें कंसील्ड ग्लास लेंस के थ्रू ऊपर की ओर लेजर लाइट प्रोजेक्शन होता है। इस जगह पे आपको सिर्फ एक ग्लास दिखता है। ऊपर की ओर दो सेंसर्स दिए गए हैं। इस प्रोजेक्टर को बहुत ही स्टर्डली बिल्ड किया गया है। इसके कंस्ट्रक्शन में high grade A B S plastic का यूज किया गया है। ऊपर की ओर ब्लैक मैट टेक्सचर दिया गया है और चारों ओर ग्लॉसी ब्लैक फिनिश है। दोनों साइज में वेंटिलेशन के लिए बहुत ही खूबसूरत सा फाइन जाली डिजाइन दिया गया है, जो इस प्रोजेक्टर की एस्थेटिक्स को इन्हांस करता है। साइड में एक U S B two point O port दी गई है और पीछे की ओर तीन H D M I ports हैं। इसके अलावा एक इथरनेट पोर्ट, एक एवी इन पोर्ट, एक S P D I F port, power port और सर्विस के लिए एक माइक्रो यूएसबी पोर्ट दी गई है। डुअल बैंड वाईफाई के साथ आने वाले इस प्रोजेक्टर में एक H D M I E A R C port भी मिलती है, जो अभी तक इंडिया में आ रहे किसी भी दूसरे प्रोजेक्टर में नहीं मिलती है।
यहाँ आपको फाइव टीवी स्टिक के लिए एक डेडिकेटेड स्पेस दिया गया है जिसमें फाइव टीवी स्टिक फिट होकर इनविजिबल सी हो जाती है और स्मार्टनेस एक तरह से इनबिल्ट मिल जाती है। ओवरऑल बिल्ट में ये प्रोजेक्टर प्रीमियम है और देखने में भी एलिगेंट लगता है। रिमोट भी एक प्रीमियम फील इंपार्ट करता है जो I R और ब्लूटूथ डुअल कनेक्टिविटी ऑप्शंस के साथ आता है। इसमें आपको दूसरे बटन्स के अलावा इनपुट मोड और सेटिंग्स के डायरेक्ट बटन्स मिल जाते हैं। प्रोजेक्टर का सेंसर सिस्टम बहुत अच्छे से काम करता है। क्लोज बॉक्स में रखे होने के बावजूद रिमोट से प्रोजेक्टर की कनेक्टिविटी सीमलेस है। ये floor rise ambient light rejecting screen Big View company की है, जिसका मैं अलग से रिव्यू करूंगी और बताऊंगी कि आप इस स्क्रीन को किन प्रोजेक्टर्स के साथ यूज कर सकते हैं। ये कैबिनेट मैंने खुद डिजाइन देकर बनवाई है क्योंकि बाहर से कैबिनेट यहाँ नहीं आ रही थी और अगर मिलती भी तो लाखों खर्चने के बाद बहुत ज्यादा कस्टम ड्यूटी भी देनी पड़ती। बस बाहर से आने वाले कैबिनेट में प्रोजेक्टर ऑटोमेटिकली बाहर निकलता है, जबकि इसे मुझे मैनुअली ऑपरेट करना पड़ता है। ये पूरा सेटअप अगर आप बनवाएंगे तो इसमें आपको लगभग आठ से नौ लाख लग जाएंगे। चार के आसपास आपको ये प्रोजेक्टर पड़ेगा, दो लाख की स्क्रीन है और साउंड सिस्टम आप जैसा भी लगवाना चाहें उसकी ही अकॉर्डिंग खर्चा आएगा। मैंने इसे Sony H T A three thousand के कंप्लीट सिस्टम से कनेक्ट किया हुआ है, जिसमें सबवूफर और रेयर स्पीकर्स भी शामिल हैं। अगर आप में से किसी को भी ये सेटअप तैयार करना है तो आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम या फिर मेल पे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आपको पूरी तरह से गाइड कर दूंगी। तो अब सबसे पहले बात करते हैं इस प्रोजेक्टर के फीचर्स की। ये एक R G B triple laser three D four K D L P projector है, जिसमें परफेक्ट शार्पनेस के लिए two point O focal length का रिको ग्लास लेंस लगाया गया है। इतनी बड़ी अपर्चर लेंस मुझे किसी भी दूसरे laser projectors में अभी तक देखने को नहीं मिली है। इसका लेजर आउटलेट भी बहुत बड़ा है। ये वर्ल्ड का अकेला laser projector है जो dolby vision सपोर्ट करता है। ये एच एल जी और एच डी आर टेन के साथ साथ H D R ten plus को भी सपोर्ट करता है। इसमें थ्री थाउजेंड ल्यूमेंस की रियल ब्राइटनेस मिलती है, जिसे अगर निट्स में कन्वर्ट किया जाए तो वो नाइन हंड्रेड निट्स के आसपास आती है। इसमें two thousand five hundred is to one का स्टैटिक कॉन्ट्रास्ट रेशियो दिया गया है। यहाँ मैं आपको बता दूं कि इन वैल्यूज को आप इंडिया में मिल रहे बजट प्रोजेक्टर्स की स्पेसिफिकेशंस के साथ कंपेयर मत करिएगा, क्योंकि ये ब्राइटनेस और कॉन्ट्रास्ट के रियल वैल्यूज हैं और ये प्रोजेक्टर इंडिया में मिल रहे प्रोजेक्टर से बहुत ज्यादा ब्राइट है। इसमें active three D shutter glasses के साथ कंपैटिबिलिटी दी गई है, यानी ये एक रियल थ्री डी प्रोजेक्टर है। ये प्रोजेक्टर ओरिजिनल मूवी फ्रेम यानी चौबीस फ्रेम पर सेकंड के साथ आता है। जिन लोगों को नहीं मालूम उनको मैं बता दूं कि मूवीज चौबीस फ्रेम पर सेकंड में ही बनती हैं। ये four K at sixty hertz का projector B T twenty twenty का एक सौ सात परसेंट और D C I P three का एक सौ सैंतालीस परसेंट कवरेज देता है, जिससे इसमें व्हाइट कलर गैमेट देखने को मिल जाता है। इसमें आपको वन बिलियन से ऊपर कलर्स देखने को मिलेंगे। ये projector thirty six watts audio output के साथ आता है, जिसमें डॉल्बी एटमॉस और डी टी एस के साथ साथ वर्चुअल एक्स डिकोडिंग भी दी गई है। इसके अलावा इसमें two way Bluetooth speaker mode भी है। इससे आप अस्सी इंचेस से लेकर एक सौ पचास इंचेस तक का प्रोजेक्शन कर सकते हैं। ये प्रोजेक्टर टोटल कंट्रोल फोर के साथ आता है। आप इसे एलेक्सा और गूगल के थ्रू भी कंट्रोल कर सकेंगे। इसमें electronic focus, eight point keystone correction के अलावा M E M C, auto brightness adjustment, laser outlet block detection, eye safety, I P control, full colour management system और इनहांस ब्लैक लेवल दिया गया है। आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग इस प्रोजेक्टर में हर कलर को फाइन ट्यून कर सकते हैं। ये एक Android nine point O projector है, जिसमें थ्री जी बी रैम और one twenty eight G B storage दिया गया है। इसमें डुअल बैंड वाईफाई और ब्लूटूथ के अलावा स्क्रीन मिररिंग का ऑप्शन भी है। गेमिंग के लिए इसमें four K at sixty hertz पे फिफ्टीन मिली सेकेंड का इनपुट लैग मिलता है और one zero eight zero P at one twenty hertz में इसका इनपुट लैग एट मिली सेकेंड है। गेमिंग के लिए इसमें टर्बो मोड भी दिया गया है। प्रोजेक्टर का throw ratio zero point two five is to one है, नॉइस सत्ताईस डेसिबल है और इसका मैक्सिमम पावर कंजम्पशन सिर्फ एक सौ बयासी वॉट्स है, जो इस साइज के एल ई डी टीवी के मुकाबले सिर्फ वन फिफ्टींथ पार्ट है। स्टैंड बाई मोड में ये सिर्फ zero point five watts consume करता है। इसमें लगे लेजर्स की लाइफ पच्चीस हज़ार आवर्स है, यानी अगर आप इस प्रोजेक्टर को रोज चार घंटे भी चलाएंगे तब भी ये सत्रह इयर्स से ऊपर तक चल जाएगा, जो बहुत लंबा पीरियड होता है। रही बात इसे सेटअप करने की, तो एक सौ बीस इंच की स्क्रीन बनाने के लिए आपको इस प्रोजेक्टर को तेरह पॉइंट छह इंचेस की दूरी पे रखना होगा, क्योंकि इसमें ऑटो कीस्टोन करेक्शन और ऑटो फोकस नहीं मिलता है। इसलिए पहली बार में आपको इसे थोड़ा इधर उधर करके स्क्रीन में गाइडिंग लाइंस के अकॉर्डिंग मैनुअली फिट करना होगा। इसमें एट पॉइंट कीस्टोन करेक्शन दिया गया है, उसकी मदद से आप परफेक्ट स्क्रीन बना सकते हैं। एक बार इसे सेटअप करने के बाद आपको फिर कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ऊपर की ओर दिए गए सेंसर्स इंश्योर करते हैं कि आपकी आंखों को इसके लेजर के थ्रू हार्म नहीं पहुंचे। जैसे ही कोई प्रोजेक्टर के बहुत क्लोज जाएगा तो पिक्चर फॉर्म होना बंद हो जाएगी और स्क्रीन पे ये मैसेज फ्लैश होने लगेगा। इसलिए स्क्रीन एडजस्ट करने के लिए आपको सेटिंग्स में जाकर करेक्शन चार्ट में जाना होगा, जहां आप इसे इजीली सेटअप कर सकते हैं। यहाँ लेजर लाइट मिनिमम हो जाती है, इसलिए आप पास जाकर भी सेटिंग कर सकते हैं। आपकी आंखों को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचेगा। इस प्रोजेक्टर में बूट सोर्स भी दिया गया है, आप जिस स्क्रीन पे भी चाहें इसे सेट कर सकते हैं। प्रोजेक्टर स्विच ऑन होने के बाद उसी स्क्रीन पे खुलेगा। मैंने बूट सोर्स पे फाइव टीवी स्टिक सेट की हुई है। प्रोजेक्टर के फोकस में अमेजिंग यूनिफॉर्मिटी दिखती है, किसी भी कॉर्नर पे कोई ब्लर या फिर डार्कनेस नहीं दिखती है। इसमें कस्टम कैलिब्रेशन की इतनी फ्लेक्सिबिलिटी दी गई है कि हर कोई अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग पिक्चर को फाइन ट्यून कर सकता है। इमेज बिल्कुल क्रिस्प और शार्प प्रोजेक्ट होती है।
अगर इसके परफॉर्मेंस को एक वर्ड में सम अप करना पड़े तो मैं कहूंगी outstanding. The performance is intensely captivating. इस प्रोजेक्टर का चौबीस फ्रेम पर सेकंड का सिनेमैटिक फ्रेम रेट एक बहुत ही बढ़िया इमर्सिव व्यूइंग एक्सपीरियंस ग्रांट करता है। जो पिक्चर क्वालिटी आपको इस प्रोजेक्टर पे मिल जाती है वो आपको बहुत सारे सिनेमा हॉल्स में भी देखने को नहीं मिलेगी, स्पेशली इसका कलर रिप्रोडक्शन जो एक्सेप्शनल है। इस प्रोजेक्टर के कलर्स सैमसंग के क्यूलेट्स और सोनी की ट्राइल्यूमिनस टेक्नोलॉजी को भी सरपास कर जाते हैं। जो डिलाइटफुल व्यूइंग एक्सपीरियंस आपको इस जाइंट स्क्रीन laser tv पे मिल जाता है वो आपको बड़े से बड़े ब्रांड के टीवी में भी नहीं मिलेगा। कलर्स एक्यूरेट होने के साथ साथ बहुत डीप और वाइब्रेंट दिखते हैं। नेटफ्लिक्स के इस लोगो को देखिए, ये रेड आपको शायद ही किसी टीवी में देखने को मिले। कलर्स में यूनिफॉर्मिटी मिलती है और एक कलर के डिफरेंट शेड्स को आप विजुअली डिफरेंशिएट भी कर सकेंगे। पिक्चर्स में एक डेप्थ दिखती है और पंची कलर्स के साथ इमेजेस वर्चुअली पॉप आउट होती हैं। आपको इस प्रोजेक्टर पे और प्रोजेक्टर्स की तरह मर्की या फिर ग्रे ब्लैक्स देखने को नहीं मिलते हैं, बल्कि इस पे आपको डार्क रूम में किसी हायर ब्रांड के अच्छे टीवी जितने ही डीप ब्लैक्स देखने को मिल जाते हैं। ब्लैक्स में कोई इरिटेटिंग स्पेकल या फिर नॉइज नहीं दिखती है। वो पिक्चर्स जिनमें एक पुराने जमाने का लुक देने के लिए फिल्टर्स लगाए जाते हैं और जो आमतौर पे कई पिक्चर हॉल्स में भी विजुअली अपीलिंग नहीं लगते हैं, वो सीन्स भी इस प्रोजेक्टर पे एग्जैक्टली वैसे ही दिखते हैं जैसा कि एक फिल्म मेकर अपने व्यूअर्स को दिखाना चाहता है। ब्राइटनेस की बात की जाए तो क्योंकि ये एक ust laser projector है जो बहुत पास से शार्प प्रोजेक्शन करता है, इसलिए ब्राइटनेस बहुत अच्छी मिलती है। हर तरह के सीन्स, चाहे वो इंडोर हो या फिर आउटडोर, सब बहुत बढ़िया दिखते हैं। डार्क सीन्स में भी डिटेल्स क्लियरली विजिबल होती हैं। इसका कंट्रास्ट एक्सेलेंट है। इसकी इमेजेस बहुत ही डिटेल, शार्प और वेल डिफाइंड दिखती हैं। रेनबो इफेक्ट जो हाई एंड प्रोजेक्टर्स को भी नहीं छोड़ता है, वो इस प्रोजेक्टर की पिक्चर्स को खराब करता नहीं दिखता है, क्योंकि इसमें कलर व्हील का इस्तेमाल नहीं किया गया है। इसमें आपको कोई बैंडिंग या फिर नॉइज भी नहीं दिखेगी। टेक्स्ट भी इस पे बिल्कुल शार्प और क्लियर दिखता है। सच पूछिए तो अब मुझे बिल्कुल भी बाहर जाकर मूवीज देखने का कोई चार्म नहीं रह गया है, क्योंकि बहुत कम पिक्चर हॉल्स ऐसे होते हैं जिसमें अच्छी ब्राइटनेस मिलती हो। मोस्टली थिएटर्स में मुझे ब्राइटनेस की कमी खलती है। मेरे पास कम स्पेस है, इसलिए मैंने एक सौ बीस इंच की स्क्रीन के लिए ही ऑप्ट किया है। अगर आपके पास स्पेस है तो आप इस प्रोजेक्टर के थ्रू एक सौ पचास इंचेस तक की स्क्रीन बहुत बढ़िया पिक्चर क्वालिटी के साथ प्रोजेक्ट कर सकते हैं। रही स्मार्टनेस की बात तो ये एक एंड्रॉयड प्रोजेक्टर है, लेकिन इसमें एप्लीकेशंस प्रीलोडेड नहीं आते हैं, क्योंकि प्रोजेक्टर के लिए लाइसेंस एप्लीकेशंस नहीं आते हैं और बड़ी कंपनीज पायरेटेड वर्जन अपने प्रोजेक्टर में डालकर नहीं देती हैं। इसीलिए इसके साथ आपको four K Fire T V stick Max दी जा रही है, जिसके थ्रू आप हर एप्लीकेशन में फोर के कंटेंट को उसके नेटिव रेजोल्यूशन में देख सकते हैं। फायर टीवी स्टिक पे आपको बहुत ही स्नैपी और फ्लूइड ओ एस मिलता है। इस प्रोजेक्टर का dolby vision और H D R performance fantastic है।
रात के कम लाइट में शूट किए हुए कंटेंट को भी ये प्रोजेक्टर ब्रिलियंटली डिस्प्ले करता है, बिल्कुल वैसे ही जैसा कि एक फिल्म मेकर इंटेंट करता है। आप इस पे सब कुछ वैसे ही देख पाएंगे जैसा कि आप किसी हायर ब्रांड के कॉस्टली टीवी पे देख सकते हैं। बस फर्क इतना है कि एक सौ बीस और एक सौ पचास इंच की जाइगेंटिक स्क्रीन्स पे डिटेल्स और ज्यादा विजिबल होती हैं और बेहतरीन कलर रिप्रोडक्शन के चलते सब कुछ और अट्रैक्टिव लगता है। चाहे वो dolby vision हो, H D R ten plus हो, एच डी आर टेन हो या फिर एच डी आर ही क्यों ना हो, हर तरह के कंटेंट को ये प्रोजेक्टर ब्यूटीफुली हैंडल करके इंप्रेसिव पिक्चर क्वालिटी देता है। वाइट स्क्रीन पे भी इसका परफॉर्मेंस काफी अच्छा मिलता है, लेकिन एम्बिएंट लाइट स्क्रीन पे इल्यूमिनेटेड रूम में भी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस मिल जाता है। It is very very watchable even in day light. रही ऑडियो की बात तो यहाँ पे भी ये प्रोजेक्टर शाइन करता है। इसकी ऑडियो बहुत सारे इससे कई ज्यादा वॉट्स के टीवीज को भी शर्मिंदा कर देगी। इसके छत्तीस वॉट्स के स्पीकर्स इतने लाउड हैं कि वो एक हॉल को भी फिल कर देते हैं। ऑडियो लाउड होने के साथ साथ क्रिस्टल क्लियर और क्वालिटी रिच भी है। ये प्रोजेक्टर डॉल्बी एटमॉस डिकोडिंग के साथ आता है, लेकिन खाली प्रोजेक्टर के थ्रू आपको टीवी की ही तरह इस पे भी डॉल्बी एटमॉस का कोई एक्सपीरियंस नहीं मिलेगा। उसके लिए आपको इसे H D M I E A R C के थ्रू किसी अच्छे Dolby Atmos home theatre system से कनेक्ट करना होगा। चलिए आपको पहले इस प्रोजेक्टर की ऑडियो सुनाती हूँ और फिर डॉल्बी एटमॉस साउंड बार के थ्रू सुनाऊंगी।
How do you know my name? Because I've been expecting you. Your friend is a never. You are an ever. We believe in living happily ever after. Nevers, because they don't.
यहाँ का नजारा मस्त है और ये चाय तो बिल्कुल फीकी है। वैसे घर में दूध नहीं है। अगर तुम वो रेत हो जिसके मुंबई में चर्चे हैं, उसने रियो में दो गैंग्स का खात्मा करके मेयर को बचाया, तो मुझे तुमसे मिलकर खुशी होगी, पर तुम्हें देखकर लगता है तुम्हें वो बात नहीं रही।
तो मुझे आज दोपहर को एक इंटरव्यू के लिए बुलाया गया है गुड मॉर्निंग मैसाचुसेट्स शो में। हाँ हाँ।
अकेले प्रोजेक्टर के थ्रू भी आपको इस पे बहुत अच्छा ऑडियो एक्सपीरियंस मिल जाता है। एक नॉर्मल व्यूअर के लिए इस प्रोजेक्टर की साउंड ही सफिशिएंट होगी, लेकिन सिनेमा हॉल वाला एक्सपीरियंस आपको home theater के थ्रू ही मिल पाएगा।
अगर ऐसे नॉट बांधनी नहीं सिखाई।
हाँ, मुझे ये कहानी सुनाते हुए रियलाइज हुआ कि ये कितनी अजीब है।
You think you can steal from us and just walk away? Yeah. I'm putting the word out. five hundred grand for this clown dead.
True king builds bridges, right? True king builds bridges. My job was doing this just
अगर आपके पास H D M I E A R C वाला साउंड बार नहीं है तब भी आप किसी साउंड बार को इसकी एस पी डी I F या फिर ए वी इन पोर्ट से कनेक्ट कर सकते हैं। जहां तक इसके फैन की नॉइज की बात है तो पच्चीस डेसिबल पे इस प्रोजेक्टर की नॉइज ऑलमोस्ट इनऑडिबल है। अगर आप बहुत क्लोज नहीं होंगे तो आप इस नॉइज को महसूस भी नहीं कर पाएंगे। ये प्रोजेक्टर मिररिंग स्मूथली करता है। आप एंड्रॉयड और आईओएस दोनों ही डिवाइसेस के कंटेंट को बड़ी स्क्रीन पे कास्ट कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसके थ्री डी परफॉर्मेंस की, तो वो सुपर्ब है। इस पे आप साइड बाय साइड और टॉप बॉटम दोनों तरह की थ्री डी वीडियोस को देख सकते हैं। जो थ्री डी एक्सपीरियंस आपको इस प्रोजेक्टर पे मिलता है वो आपको इंडिया में मिल रहे बड़ी कंपनीज के डी एल पी प्रोजेक्टर्स पे भी नहीं मिलेगा। बस ये समझ लीजिए कि थ्री डी मूवीज देखकर मजा ही आ जाता है और आपके चेहरे पे एक बड़ी वाली स्माइल आ जाती है। जहां तक गेमिंग की बात है तो इस पे V R R नहीं दिया गया है, लेकिन आप इस प्रोजेक्टर पे टर्बो मोड में four K games at sixty hertz में खेल सकते हैं और one zero eight zero P games at one twenty hertz में खेल पाएंगे। एम ई एम सी के साथ आ रहे इस प्रोजेक्टर पे गेमिंग एक डिलाइटफुल एक्सपीरियंस है। हालांकि इस प्रोजेक्टर का रिस्पॉन्स टाइम उन गेमिंग मॉनिटर्स के मुकाबले ज्यादा है जो वन मिली सेकेंड के रिस्पॉन्स टाइम के साथ आते हैं, लेकिन एक प्रोजेक्टर के हिसाब से इसका response time more than sufficient है। बहुत ही हाई क्वालिटी ग्राफिक्स और लो इनपुट लैग के साथ आप इस पे स्मूथ गेमिंग कर सकते हैं। इसमें कोई स्क्रीन टेयरिंग या फिर स्टटरिंग का इशू नहीं आता है। हार्डकोर गेमर्स के लिए भी एक perfect large screen gaming machine है जो आपके गेमिंग एक्सपीरियंस को एक न्यू लेवल पे ले जाती है। ये प्रोजेक्टर अभी फिलहाल इंडिया में कंपनी की तरफ से डायरेक्टली नहीं मिल रहा है। इसे अगर आपको मंगवाना है तो आपको डायरेक्टली कंपनी को कांटेक्ट करके मंगवाना पड़ेगा। कंपनी बहुत बड़ी है जिसका वर्ल्ड वाइड प्रेजेंस है, लेकिन मंगवाने से पहले कंपनी से अच्छी तरह से बात कर लीजिएगा और कस्टम ड्यूटी पे अच्छी तरह से संतुष्ट होने के बाद ही ऑर्डर प्लेस कीजिएगा। मैंने उनकी वेबसाइट की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है, आप वहां जाकर अच्छी तरह से एक्सप्लोर कर सकते हैं। मुझे कंपनी ने custom duty approximately three hundred dollars बताई है, लेकिन उनका कहना है कि रीजन के अकॉर्डिंग इस ड्यूटी में वेरिएशन आ सकता है। अभी फिलहाल awol vision projector company सिर्फ हर कंट्री में अपना प्रेजेंस एस्टैब्लिश कर रही है। हो सकता है आने वाले टाइम में वो इंडियन प्रोजेक्टर मार्केट में भी डायरेक्ट एंट्री ले ले। ऐसे तो ये L T V three thousand projector काफी ब्राइट है, लेकिन अगर आपको इससे भी ज्यादा ब्राइटनेस चाहिए तो इनका इससे एक और superior model L T V three thousand five hundred भी आता है, जिसमें three thousand five hundred lumens brightness दी गई है। बाकी सारे फीचर्स और स्पेसिफिकेशंस दोनों प्रोजेक्टर के सिमिलर हैं। तो वीडियो को सम अप करते हुए मैं यही कहूंगी कि इसका परफॉर्मेंस ब्रिलियंट है, जिसने मुझे पूरी तरह से बोल्ड कर दिया है। ऐसा परफॉर्मेंस मैंने अभी तक इंडिया में मिलने वाले किसी भी प्रोजेक्टर में नहीं देखा है, चाहे वो किसी हायर ब्रांड का ही क्यों ना हो। आप ही सोचिए, अगर आप हायर ब्रांड का एक पचहत्तर इंच टीवी भी लेने जाते हैं तो वो आपको तीन लाख से ऊपर का मिलेगा और फिर भी उस पर लिमिटेड स्क्रीन ही मिलेगी।
वो सिनेमा हॉल वाला एक्सपीरियंस नहीं मिलेगा जो इस पे मिल जाएगा। और अगर आप हंड्रेड इंच का ब्रांडेड टीवी लेने जाएंगे तो उसका प्राइस तो टेन लाख से भी ऊपर चला जाता है। इसके अलावा बहुत बड़ी स्क्रीन को हैंडल करना भी आसान नहीं होता है, जबकि इस big view A L R floor rise screen के साथ इसका एक पूरा क्लीन सेटअप मिल जाता है। टीवी के मुकाबले इस प्रोजेक्टर के थ्रू आप एक सौ पचास इंचेस तक की स्क्रीन प्रोजेक्ट करके ज्यादा वाइब्रेंट कलर्स और बेटर डिटेल्स के साथ पिक्चर्स एंजॉय कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें ब्लू लाइट का भी इशू नहीं आता है, जिससे आंखों को नुकसान भी नहीं पहुंचता है। साथ ही साथ टीवी के मुकाबले इसमें बिजली का कंजम्पशन भी बहुत ही कम होता है। तो दोस्तों, उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अब मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and stay safe.